दबाएं। एक्सट्रीम फाइबर और फिक्स लाइन के लिए तीन दबाएं।
अब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है उन लोगों के लिए जिनके पास One Plus 9R है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में जो है आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं कि One Plus 9R में जो है रिकॉर्डिंग कैसे करते हैं कॉल को। और उसमें जो है दोस्तों एक प्रॉब्लम आ रहा था कि जैसे ही कॉल रिकॉर्डिंग हम लोग स्टार्ट करते थे उसमें जो है बैकग्राउंड में आवाज़ आता था कि call recording has been started, और बंद करने टाइम में आवाज़ आता था कि कॉल रिकॉर्डिंग एंडेड, इस तरीके का। तो हम लोग जो है रिकॉर्ड नहीं कर पाते थे, बट इस वीडियो में जो है आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ ऐसा ट्रिक, और इस प्रोसेस को जो आप लोग फॉलो करेंगे तो इससे जो है नहीं आपको कोई आवाज़ आने वाला है, नहीं जो है आपके साथ कॉल पे बने रहेगा, उसको भी साउंड नहीं जाएगा कि कॉल रिकॉर्डिंग हो रहा है, या फिर बंद करने टाइम में भी कोई भी आवाज़ नहीं जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आप लोग को जो डिफॉल्ट आता है डायलर, उसके द्वारा जो मैं कॉल करके आप लोग को दिखलाता हूँ किस तरीके का परेशानी होता है।
है। प्रीपेड सेवाओं के लिए एक दबाएं।
अब मैं अगर कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर रहा हूँ तो आप लोग को सुनने के लिए मिलेगा कुछ इस तरीके का।
पोस्टपेड सेवाओं के लिए दो दबाएं। एक्सट्रीम फाइबर और फिक्स लाइन के लिए तीन दबाएं।
This call is now being recorded.
एयरटेल डिजिटल टीवी सेवाओं के लिए चार दबाएं।
अगर आप मैं कॉल रिकॉर्डिंग को स्टॉप कर रहा हूँ तो आपको सुनाई देगा।
Call recording has now ended.
तो ये प्रॉब्लम जो है दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा इरिटेटिंग प्रॉब्लम है। तो इरिटेटिंग से भी ज़्यादा एक मेन प्रॉब्लम ये है दोस्तों कि जब मैं कॉल रिकॉर्डिंग को स्टार्ट करूंगा तो जो है अगले पार्टी को भी सुनाई देगा, जो हमारे कॉल पे बना हुआ है उसको भी सुनाई देगा कि हम कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दिए हैं, और सेम चीज़ जो है हमें भी सुनाई देगा। और इन करने टाइम में भी जो मैंने आप लोगों को सुना दिया तो वो प्रॉब्लम आता है। आप लोग अगर लेटेस्ट डिवाइस यूज कर रहे होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि मैं क्या बोलने का ट्राई कर रहा हूँ। तो ये प्रॉब्लम आ रहा है, तो उसके लिए आप लोग करने क्या है दोस्तों, बहुत ही सिंपल स्टेप्स को फॉलो करना है। इसे पहले कट कर रहा हूँ मैं। मैं आप लोगों को एक फाइल देने वाला हूँ, वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। उस वेबसाइट पर विजिट करके आप लोग जो है ये फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। स्क्रॉल डाउन करके मैं फाइल मैनेजर में आ जाता हूँ। तो यहाँ पे आप लोगों को दोस्तों एक एपीके फाइल है, और ये दोस्तों कोई थर्ड पार्टी एपीके फाइल नहीं है, ये दोस्तों वन प्लस का ही एपीके फाइल है। आप लोगों को दिखला देता हूँ अच्छे से। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग साढ़े छः एम बी का जो है ये एपीके फाइल है। इसका नाम है फ़ोन कॉलर आईडी। तो ये दोस्तों एक डिफ़ॉल्ट जो है ये फ़ोन का कॉलर आईडी जो पहले आता था, ये ओल्डर वर्जन का है जिसमें कि रिकॉर्डिंग फीचर अवेलेबल था। तो मैं इसे इंस्टॉल कर रहा हूँ। इंस्टॉल करने के बाद जो है दोस्तों मैं आप लोग को इसे लोकेट करके भी दिखलाऊंगा कि कहाँ पे लोकेट होता है, सारा डिटेल आप लोगों को दूंगा। पहले दोनों को बंद करता हूँ, तो मैं वापस से डायलर को ओपन करता हूँ, और यहाँ पे जो है ये डायलर है, वापस मैंने डायल कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके का जो है डायलर सामने आ चुका है, और मैं इसे स्पीकर पर डालता हूँ पहले तो।
लिए एक दबाएं। पोस्टपेड सेवाओं के लिए दो दबाएं। एक्सट्रीम फाइबर और फिक्स लाइन के लिए तीन दबाएं।
अब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ।
एयरटेल डिजिटल टीवी सेवाओं के लिए चार दबाएं।
अब मैं रिकॉर्डिंग को बंद करता हूँ, आप लोगों को रिकॉर्डिंग किया हुआ फाइल भी दिखलाता हूँ। बट उससे पहले जो है, पहले स्पीकर हटा रहा हूँ, उससे पहले मैं आप लोगों को एक अच्छा चीज़ दिखलाता हूँ। अगर दोस्तों आप लोगों को कहीं स्क्रीनशॉट अगर भेजना पड़ जाए कि कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह तो नहीं कर रहे हैं आप लोग, तो उसके लिए भी आप लोग को बहुत ही सिंपल स्टेप्स को फॉलो करना है। तो वो आप लोग को जो है दोस्तों वो चीज़ भी दिखलाता हूँ। होम पे आ जाना है आप लोगों को, और अगर इस नोटिफिकेशन एरिया में आते हैं तो यहाँ पे दो तरीके से कॉल चल रहा है। तो आप लोगों को करना क्या है, फर्स्ट वाला ऊपर वाला जो होगा उस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे कोई भी रिकॉर्डिंग नहीं चल रहा है, आप लोगों को जो है बस नॉर्मली इसका स्क्रीनशॉट लेके भेज सकते हैं आप लोग। ये जो दोस्तों मैं आप लोग को ट्रिक बतला रहा हूँ ये एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। तो यहाँ पे जो है आप लोग दोस्तों रिकॉर्डिंग ऊपर में दिख रहा होगा कि रिकॉर्डिंग सेव भी हो गया। तो रिकॉर्डिंग आप लोगों को फाइंड आउट कैसे करना है, तो उसके लिए आप लोगों को करना क्या है, फाइल मैनेजर में आ जाना है, माई फाइल्स, उसके बाद ऑडियो यहाँ पे दिख रहा है, ऑडियो पे क्लिक करना है और मैं आप लोगों को प्ले करके भी सुना देता हूँ।
एयरटेल डिजिटल टीवी सेवाओं के लिए चार दबाएं।
देख सकते हैं दोस्तों यहाँ से रिकॉर्डिंग भी हो रहा है और दोस्तों दो तरीके का डायलर भी है, आप लोग डायलर को भी बहुत ईजिली से स्विच कर सकते हैं, उसमें भी दिक्कत नहीं आने को रहा। तो दोस्तों अगर आप लोग को ये जो आप लोगों ने इंस्टॉल किया इसे अनइंस्टॉल करना है तो वो कैसे करना है वो बतलाता हूँ। सेटिंग में आ जाना है आप लोगों को, ऐप्स में आ जाना है, ऊपर में ऐप मैनेजमेंट आ रहा है, इस पर क्लिक करना है और आप लोगों को सिंपली जो है दोस्तों आप लोग को फ़ोन टाइप कर देना है। इस पर फ़ोन जैसे ही टाइप करेंगे आप लोग दोस्तों दो तरीके का फ़ोन आ जाएगा, एक फर्स्ट है एक सेकेंड है। आप लोग को ऊपर वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हैं अनइंस्टॉल है। अगर अनइंस्टॉल कर देते हैं आप लोग जो है दोस्तों आप लोगों का ओल्ड में जो है कन्वर्ट हो जाएगा। मैं आप लोगों को दोनों दिखलाता हूँ और एक में जो है अनइंस्टॉल का ऑप्शन नहीं आ रहा होगा, डिजेबल आ रहा है, वो भी डिजेबल नहीं कर सकते आप लोग। तो मैं आप अनइंस्टॉल करके दिखला रहा हूँ आप लोगों को। अगर आप लोग ने इसे अनइंस्टॉल कर दिया, अगर फिर से अगर डायलर को ओपन करते हैं तो वन नाइन एट पे कॉल कर रहा हूँ मैं
एयरटेल में आपका स्वागत है।
और मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ।
This call is now being recorded.
prepaid सेवाओं के लिए एक दबाएं।
Call recording has now ended.
postpaid सेवाओं के लिए।
देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके आप लोग जो है इस नोटिफिकेशन को जो है डिजेबल कर सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं कॉल रिकॉर्डिंग फीचर का। अभी दोस्तों आप लोगों ने देखा बहुत ही सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके आप लोग जो है कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं One Plus 9R में। दोस्तों आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कर दें। अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछने हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर फ्यूचर में और भी वीडियोस देखना चाहते हैं इस तरीके के तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching, techathome.